तो आज की इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं हीज वर्सेस BAK के बीच में होने वाले आज के तीसरे ईसीएस सीजन बार्सिलोना मैच के बारे में। एक एक प्ले का पूरा पूरा एनालिसिस बताऊँगा, कौन किस नंबर पे बल्लेबाजी के लिए आने वाला है, कौन कितने ओवर बॉलिंग करके देने वाला है। इस मैच का आपको लिए पिच रिपोर्ट क्या होगा, प्लेइंग इलेवन क्या होगा, प्लेयर्स बदल क्या होगा, कौन सी टीम में जीत सकती है, सभी चीज़ों के ऊपर वन बाय वन बात करेंगे। फैंटेसी में कौन से ग्यारह प्लेयर्स को आपको भी टीम में लेना चाहिए, जिसमें दो से तीन रिस्की प्लेयर्स को भी लेकर के चलने वाला हूँ, जिसके दम के ऊपर आप इजिली मिनी जीएल और मेगा जीएल में भी रोटेशन कर सकते हो। स्मॉल लीग में आप कैसे परफेक्ट टीम बना सकते हो, बस आपको करना एक ही चीज़ है, वीडियो को पूरा देखना और अगर आपको वीडियो अच्छा लग जाए तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। आपके लिए फ्री का लाल बटन, इसके लिए हम बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं। उसके अलावा अगर आपको टॉस हो जाने का, लाइनअप आ जाने का, तो हमारी खुद की इसी मैच की फाइनल टीम से ही हो, जिस भी टीम से मैं खुद ही इस मैच के अंदर पैसे लगाऊँगा तो फिर आपको हमारे टेलीग्राम सर को ज्वाइन होना पड़ेगा, जहाँ पे ज्वाइन होना आपके लिए एकदम फ्री है। हमारे टेलीग्राम सर का लिंक आपको इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन सेक्शन में और कमेंट सेक्शन में सबसे बड़ा पिन किया हुआ देखने को मिल जाएगा। ना मिले तो आप सीधे सीधे कमेंट करके पूछ लेना, उसका भी आपको रिप्लाई मिल जाएगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं कौन सी टीम जीत सकती है। यकीन मानो अगर आपका ये प्रेडिक्शन सही होगा तो सेवेंटी परसेंट कॉन्टेस्ट आप ऐसे ही ऑन कर सकते हो। यहाँ से हिस की टीम ने आखिरी के अपने पाँच मैचेस खेले हैं, उसमें से दो मैचेस जीत करके रही है, तीन मैचेस हार करके रही है। वहीं यहाँ से बांग्लादेश किंग की टीम ने आखिरी के अपने पाँच मैचेस खेले, पाँच के पाँचों मैचेस हार करके आ रही है। तो मैं आपको ये कहूँगा कहीं ना कहीं हिस के प्लेयर्स को हम ज़्यादा फोकस करके टीम बनाने की कोशिश कर दें वाले हैं। वहीं अगर मैं बात करूँ इस मैच के पिच रिपोर्ट के बारे में, तो ये जो मैच होने वाला है ये आपको बार्सिलोना के ओलंपिक ग्राउंड के मैदान के ऊपर देखने को मिलने वाला है। यहाँ पर आपको आखिरी के पाँच मैचेस में 117 रन के करीब का एवरेज स्कोर देखने को मिला हुआ है, यानी कि रन जो है यहाँ पे इजीली बन रहे हैं, लेकिन आप बॉलर्स को भी यहाँ पे मदद मिल रहा है, यानी कि बॉलर्स को भी यहाँ पे इजीली विकेट मिल जा रहे हैं। तो रन भी बनने वाले हैं, बॉलर्स को भी विकेट मिलेंगे। जो भी टीम जीत रही होगी, जो भी टीम आपको लग रहा है जीतने वाली है उसके बॉलर्स के ऊपर ध्यान देना, और जो भी टीम जीतने वाली है उसके बल्लेबाजों के साथ साथ दूसरी टीम के बल्लेबाजों के ऊपर भी फोकस करके चल सकते हो। बात करें एक एक प्ले के एनालिसिस पे, तो सबसे पहले नाम आएगा ऑलराउंडर का ऑप्शन है, जिसका सबसे नंबर वन चॉइस है मुस्तफिजुर रहमान, जो कि आपको पहला ओवर बॉलिंग करके देगा, बॉलिंग से ओपन अटैक करके देगा पहला ओवर, और अक्सर एक ओवर शुरू में और एक ओवर आखिरी के ओवर्स में बॉलिंग कर देता है। तो पहला ओवर और आठवां ओवर या फिर नौवां ओवर में से कोई एक करने वाला है, यानी कि बॉलिंग से दो ओवर पूरा करके देगा। और इस समय जो है बांग्लादेश किंग की टीम को से कैपेसिटी भी कर रहा है, अब बल्लेबाजी में भी आपको पांचवें नंबर पे नजर आ जाएगा, यानी कि एज ऑलराउंडर आपके लिए जरूरी प्लेयर रहेगा। मैं आपको कहूंगा एज अ वीसी आपके लिए इस मैच के लिए एक नंबर वन प्लेयर बन सकता है। उसके बाद अबिद अली, जो कि आपके लिए इस मैच के लिए वन के formula small league grand league सभी जगह के लिए नंबर वन चॉइस बनने वाला है, क्योंकि बल्लेबाजी में भी तीसरे नंबर पे आ जाएगा और बॉलिंग से भी आपको दो ओवर पूरा करके देने वाला है, यानी कि बल्लेबाजी में भी पूरा पूरा कॉन्ट्रीब्यूट देने वाला है, बॉलिंग से भी आपको पूरा पूरा बॉलिंग करके देने वाला है। उसके बाद यहाँ से एस अली सैयद, जो कि बल्लेबाजी में भी आखिरी के मैचेस में ओपनिंग कर रखा है और बॉलिंग से भी आपको दो ओवर पूरा करके देने वाला है, यानी कि यही तीन वो प्लेयर्स हैं जो कि हर मैच में आपको परफॉर्मेंस करके दे रहे हैं। यही तीन वो प्लेयर्स हैं जो कि इस मैच के लिए आपके लिए, इस मैच के लिए कैबेसी वाइस के के लिए नंबर वन चॉइस रहेंगे, चाहे वो आप स्मॉल लीग की टीम बना रहे हो या फिर जीएल की टीम बना रहे हो। अगर आपको लग रहा है कि बांग्लादेश किंग की टीम जीतेगी तो यहाँ से मैसूर रहमान आपके लिए एक अच्छा प्लेयर रहेगा। बाकी ये दोनों को तो पूरा पूरा मौका मिल ही रहा है और दोनों हर मैच में परफॉर्मेंस भी करके दे रहे हैं। तो ये तीनों प्लेयर्स आपके लिए नंबर वन चॉइस रहेंगे कैबीसी के लिए। अब इसके बाद देखो, एक अच्छे प्लेयर का नाम है हैप्पी सिंह, जिसका बल्लेबाजी क्रम ओपनिंग किया गया आखिरी के मैचेस में। शुरू के मैचेस में जब इसको खिलाया जा रहा था तब बल्लेबाजी में तीसरे पे आया था, लेकिन आखिरी मैच में इसको बल्लेबाजी में ओपनिंग कराया गया है और वहाँ पे इसने एक ओवर बॉलिंग भी कर रखा है, यानी कि एक से दो ओवर बॉलिंग भी करके देने वाला है, एक से दो ओवर बॉलिंग भी करके देने वाला है और बल्लेबाजी में भी ओपनिंग करेगा। लेकिन लेकिन इस सीजन में कोई भी ऐसा मैच गया नहीं जहाँ पे हैप्पी सिंह चलाओ, हर मैच में फ्लॉप जा रहा है। फ्लॉप जाने का मतलब क्या, प्लेयर्स से पॉइंट तीस चालीस पॉइंट। तो अगर आप जीएल की टीम बना रहे हो, अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो, तो आप इसको चाहो तो दो से तीन मिनी जीएल मेगा जीएल की टीम से मिस करके चल सकते हो। बात करें यहाँ से अपने विकेट कीपिंग सेक्शन में तो दो अच्छे प्लेयर रहेंगे, एक रहेगा शुभदीप यहाँ से देव और दूसरा रहेगा बी खालिद। बी खालिद भी एक अच्छा प्लेयर है और शुभदीप यहाँ से देव काफ़ी शानदार प्लेयर है, लेकिन शुरू के मैचेस में इसको तीसरे भी भेजा जा रहा था, लेकिन अब जो है अब जो है इसका बल्लेबाजी क्रम नीचे कर दिया गया है और अब जो है इसको बल्लेबाजी में पांचवें नंबर पे भेजा जा रहा है। सिर्फ और सिर्फ ऐसा विकेट कीपर खिलाया जा रहा है तो मैं इसको ना लेकर के बी खालिद को लूंगा, जो कि बल्ले बल्लेबाजी में भी मैक्सिमम मैचेस के अंदर तीसरे पे बल्लेबाजी के लिए आ जा रहा है और हर मैच आपको रन भी बना करके दे रहा है। एज अ विकेट कीपर आपके लिए जरूरी प्लेयर रहने वाला है, इसको लेकर के जरूर चलना है। उसके बाद बात करें अपने बल्लेबाजी ऑप्शन में, वहीं अगर बात करें अपने बल्लेबाजी ऑप्शन में तो number one choice A Sultan Khan, लेकिन आखिरी के पाँच छः मैचेस से इसको प्लेइंग इलेवन में खिलाया नहीं गया है। अगर ये खेल रहा होगा तो बिना कुछ सोचे आपको अपनी स्मॉल लीग जीएल सभी टीमों में लेकर के चलना है, लेकिन आखिरी के मैचेस में खेला नहीं है तो मैं इसको लेकर के अभी फिलहाल के लिए नहीं चल रहा हूँ। जे मियाँ जो कि हर मैच में बॉलिंग से भी दो ओवर पूरा करके दे रहा है, अब बल्लेबाजी में भी आखिरी के मैचेस में बांग्लादेश किंग की टीम को से ओपनिंग कर रखा है, लेकिन आखिरी के मैचेस में जिस तरीके से ओपनिंग से रन नहीं बना पाया है, प्लेयर काफी शानदार है, दो मैचेस में फ्लॉप गया, बचे हुए दोनों मैचेस में परफॉर्मेंस हाई लेवल का करके दिया हुआ है, तो प्लेयर काफी शानदार है, लेकर के जरूर चलने वाला हूँ। उसके बाद यहाँ से उमर अली को लूंगा, जो कि बल्लेबाजी में फोर्थ नंबर पे आएगा। शुरू के मैचेस में इसने बॉलिंग भी कर रखा था, लेकिन आखिरी के मैचेस में इसको बॉलिंग करने का मौका नहीं मिला है। इस समय ऐसा बल्लेबाजी लेकर के चलना है क्योंकि बॉलिंग करने का मौका नहीं मिल रहा है। इसके अलावा कोई मतलब कोई भी अच्छा प्लेयर है नहीं। क्यों नबील के साथ जाऊंगा, जो कि बल्लेबाजी में तीसरे मैच में तीसरे नंबर पर आ रहा है, हर मैच आपको थोड़े बहुत रन बना करके दे दे रहा है। बाकी अगर यहाँ से सुल्तान खान खेलेगा तो मैं अपनी टीम में एक चेंज करके चलूंगा कि क्यों नबील को निकाल करके सुल्तान खान को ले लूंगा, एक ही चेंज करके जरूर चलने वाला हूँ। बात करें अपने बॉलिंग ऑप्शन में, उससे पहले आप में से जितने भी लोग अभी तक हमारे Telegram Channel को ज्वाइन नहीं हुए हो तो ज्वाइन जरूर जाना, क्योंकि टॉस हो जाने का, लाइनअप आ जाने का, जो भी हमारी खुद की फाइनल टीम होगी वो इसी तरीके से स्क्रीनशॉट के जरिए मैं अपने पूरे ग्यारह प्लेयर, पूरे कैवीसी सभी चीज़ों के साथ जो भी फाइनल टीम होगी वो अपने Telegram Channel को आपको फ्री में शेयर करूंगा, तो ज्वाइन करना मत भूलना।
आपको करना कुछ भी नहीं है, जिस भी वीडियो को आप देख रहे हो उसके टाइटल के ऊपर आप क्लिक करोगे, टच करोगे तो सीधे सीधे आप डिस्क्रिप्शन में पहुंच जाओगे। सबसे ऊपर आपको हमारे टेलीग्राम सर का लिंक देखने को मिल जाएगा। इस लिंक के ऊपर क्लिक करके आप सीधे सीधे हमारे टेलीग्राम सर को फ्री में ज्वाइन हो सकते हो। ना मिले तो आप सीधे सीधे कमेंट सेक्शन में जाना, सबसे पहला जो आपको कमेंट पिन किया हुआ देखने को मिलेगा उसमें भी आपको हमारे टेलीग्राम सर का लिंक देखने को मिल जाएगा। तो ज्वाइन जरूर कर लेना, क्योंकि यहीं पर मैं अपनी खुद की फाइनल टीम आपको शेयर करूंगा। जिस भी टीम से मैं खुद इस मैच के अंदर पैसे लगाऊंगा। टेलीग्राम सर को ज्वाइन होना आपके लिए आसान भी है, जरूरी भी है और एकदम फ्री भी है। तो फ्री की चीज़ को मिस मत करना। टेलीग्राम सर का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स में ना मिले तो आप सीधे सीधे कमेंट करके पूछ लेना, उसका भी आपको रिप्लाई मिल जाएगा। बात करें अपने बॉलिंग ऑप्शन में तो नंबर वन चॉइस आप ले रहेगा जिसका नाम है एम जिसान, क्योंकि कहीं ना कहीं हिस की टीम ये मैच जीतने के चांसेस ज़्यादा है। तो एम जिसान जो कि हर मैच से दो ओवर बॉलिंग भी पूरा करके दे रहा है और हर मैच से इसको बॉलिंग से एक एक दो दो विकेट भी मिल जा रहे हैं। तो बॉलिंग से काफ़ी अच्छी बॉलिंग करके आया हुआ इस सीजन में, एज अ बॉलर आपके लिए जरूरी प्लेयर रहेगा। एक ओवर आपको लगभग पांचवा ओवर बॉलिंग करके देगा, वहीं और एक ओवर आपको नौवे ओवर के करीब बॉलिंग करके देने वाला है, यानी कि एक ओवर बीच के ओवर्स में करेगा और एक ओवर आखिरी के ओवर्स में बॉलिंग करते हुए नजर आ जाएगा। उसका बाद एम इस्लाम की बात करूं, एक ओवर आपको दूसरा ओवर बॉलिंग करते हुए मैक्सिमम मैचेस के अंदर नजर आता है, वहीं एक ओवर आपको बॉलिंग से सेवंथ ओवर के करीब बॉलिंग करते हुए नजर आ जाएगा। एमडी राहुल की बात करूं, आखिरी के ओवर्स में बॉलिंग करते हुए आपको नजर आएगा। मुझे लगता है कि पहला ओवर पांचवा या फिर छठा ओवर बॉलिंग मिलेगा, वहीं दूसरा ओवर आपको नौवे ओवर के करीब बॉलिंग करते हुए नजर आ सकता है एमडी राहुल। तो अगर बांग्लादेश की इनकी टीम पहले बॉलिंग कर रही है तो जरूरी प्लेयर बन जाएगा, लेकिन हाँ वही अगर बांग्लादेश की इनकी टीम अगर सेकेंड बॉलिंग कर रही हो, दूसरे नंबर पे बॉलिंग कर रही हो, तो फिर इसको आप मिस करके चल सकते हो। और मैं एमडी राहुल को मिस करके यहाँ से लेकर के चलने वाला हूँ जिसान अशरफ को, जो कि हर मैच से दो ओवर बॉलिंग पूरा कर रहा है। हीरा सबेदेल की टीम के जीतने की भी चांसेस ज़्यादा है और आखिरी के मैचेस में इसको बॉलिंग से एक और दो विकेट भी मिला हुआ है, तो जरूरी प्लेयर रहने वाला ऐसा बॉलर आपके लिए जरूरी प्लेयर रह सकता है। अब अगर एन रहमान को इस मैच अगर प्लेइंग इलेवन में खिलाया जाए तो बिना कुछ सोचे आपको अपनी स्मॉल लीग ग्रैंड लीग सभी टीमों में लेकर के चलना है, लेकिन आखिरी के मैचेस में इसको खिलाया नहीं गया तो लेकर के चल नहीं रहा हूँ। इकराम उल हक आपके लिए काफ़ी जरूरी प्लेयर रहेगा, इसको आप अपनी मिनी जीएल और मेगा जीएल की मिनिमम चार से पाँच टीमों में जरूर लेकर के चलना है। या आपके लिए ऐसा बॉलर काफ़ी अच्छा प्लेयर बन सकता है, दो ओवर बॉलिंग पूरा करके देने वाला है। उसके बाद एमडी राहुल को भी आपको अपनी मिनिमम चार से पाँच मिनिमम चार से पाँच मिनी जीएल और मेगा जीएल की टीम में लेकर के चलना ही चलना है। बात करें तो अपने कैब वीसी के बारे में, जो कि स्मॉल लीग टीम के लिए बहुत जरूरी है। उससे पहले देखो मैं अपने पूरे पैसे जो है इस मैच के अंदर अपने इलेवन चैलेंजर्स से आपको लगा रहा हूँ। रीजन यहाँ पे आपको फैंटेसी के जितने भी एप्लीकेशन देखने को मिलेगा, सबसे ज्यादा आपको लो फ़ीस देखने को मिलेगा। यहाँ पर मेरे कहने पे बस एक बार अपने हजार रुपये लगाओ, बिना हारी आपके सौ रुपये बचा लोगे सिर्फ और सिर्फ एंट्री फीस के रुपये। दस हजार रुपये लगाओगे तो बिना हारी आपके एक हजार रुपये बचा लोगे सिर्फ और सिर्फ एंट्री फीस के रुपये। उसके भी ऊपर से आपको चार से पंद्रह परसेंट की जो बोनस के भी पैसों को यूज करने मिलेगा। इलेवन चैलेंजर्स और स्पोर्टिसी दोनों ही आपका लिंक आपको इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, जो अभी कभी वहाँ से डाउनलोड करके आप मेरे साथ खेलना शुरू कर सकते हो। मैं भी इस मैच के अपने पूरे पैसे जो इलेवन चैलेंजर्स और स्पोर्टिसी पे लगाने वाला हूँ, तो अभी ज़्यादा से ज़्यादा यहीं पे खेलना आपके जीतने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। मैं भी टीम में कैप यहाँ से लेकर के चलूंगा जिसका नाम है अबीद अली, और वीसी लेकर के चलूंगा एस अली सैयद के साथ। बाकी इसके अलावा आपके लिए एक और अच्छा ऑप्शन है जिसका नाम है एम रहमान।
उम्मीद है दोस्तों एक प्ले का पूरा एनालिसिस बता दिया। वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। टॉस हो जाने का लाइनअप आ जाने का तो हमारी खुद की फाइनल टीम से हो। जिस भी टीम से मैं खुद इस मैच के अंदर पैसे लगाऊँगा तो फिर आपको हमारे टेलीग्राम सर को ज्वाइन होना पड़ेगा। जहाँ पे ज्वाइन होना आपके लिए एकदम फ्री है। टेलीग्राम सर का लिंक आपको इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में सबसे पिन किया हुआ देखने को मिल जाएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में।